हे नमस्कार दोस्तों, मैं deepak kumar स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल invest For Wealth पे। दोस्तों बात करने वाले हैं डायरेक्शनल selling के बारे में। जी हाँ बिल्कुल, बहुत सारे लोग मेरे से पूछ रहे थे कि सर अगर मैं option selling स्टार्ट करता हूं तो मैं किस तरीके से करूं। देखिए selling दो प्रकार से होती है, एक होता है डायरेक्शनल selling, एक होता है कि आप हेज करके बैठ जाते हो ऊपर या नीचे दोनों बेच देते हो, call और put दोनों, जिसे नॉन डायरेक्शनल कहते हैं। आपको वहाँ पे ट्रेंड्स को आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत नहीं होती है, इतना ज़्यादा आपको चार्ट पे प्राइस एक्शन और ट्रेंड के बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं होती है। एक आपको रेंज आइडेंटिफाई करना होता है, उस रेंज में अप, अप एंड डाउन दोनों पास तरफ call और put बेच कर आराम से बैठ जाना होता है। और जब आपके रेंज से बाहर निकले तो आपको उसको थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट करना पड़ता है या फिर स्टॉप लॉस ट्रिगर करवाना पड़ता है। अभी अगर हम बात करें, आगे बढ़ने से पहले चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो कर लीजिएगा, और हाँ लाइक बटन को हिट कर दीजिए। लाइक अगर आप नहीं करते हो तो भैया मज़ा नहीं आता है वीडियोस बनाने में यार, मज़ा नहीं आता है। तो हिट द लाइक बटन्स। और सबसे पहले bank nifty के बादशाह हैं आप लोग, मुझे पता है bank nifty आपका फेवरेट है, तो हम bank nifty से ही स्टार्ट करेंगे। और यहाँ पे अपन लगा लेते हैं bank nifty. Bank nifty का चार्ट सामने आपको नज़र आ रहा है, इसको बंद कर देते हैं। अभी हमने डिस्कस किया डायरेक्शनल selling. अभी अगर आप ऑप्शन बाइंग कर रहे हो या ऑप्शन बायर हो, आप, आप क्या करते हो, एक आप डब्ल्यू पैटर्न ढूंढते हो, डोजी ढूंढते हो, या फिर रेंज ब्रेकआउट, रेंज ब्रेकआउट ढूंढते हो, व्हाटएवर कुछ भी करते हो। मान लीजिए यहाँ पे एक रेंज था और ये रेंज जो है लगातार सेफ था। यहाँ पे इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर कह दो आप, हाँ इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर कह दो, या आप कुछ भी कह लो कि भाई यहाँ पे टाइम स्पेंड कर रहा था, डब्ल्यू पैटर्न कह लो। जब इसका ब्रेकआउट होगा हम क्या करेंगे, call बाय कर लेंगे। बट जो डायरेक्शनल selling कर रहे हैं वो यहाँ पे ब्रेकआउट पे क्या करेंगे, वो put बेच देंगे। अब डिपेंड करता है कि आप put कौन सा बेच रहे हैं। आप एटीएम सेल कर सकते हैं एट द मनी. आप बिल्कुल बिगनर हैं, स्लाइडली ओटीएम इस स्विंग का ओटीएम सेल कर सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा पता है क्या टारगेट होगा इसमें, तो आप डायरेक्शनल में डेल्टा का फ़ायदा उठा सकते हो। डेल्टा आपको पैसा दे सकता है। वैसे डेल्टा का फ़ायदा तो बायर्स को होता है सर, सेलर को भी। हाँ, आप इन द मनी भी बेच सकते हो। आपको लग रहा है कि ये टारगेट है मेरा, ये स्विंग मार्केट यहाँ तक आ जाएगा, तो आप क्या कर सकते हो, आप ये वाला put भी सेल कर सकते हो। सर put, हाँ बिल्कुल, जब आप बाइंग कर रहे थे ऑप्शन तो बाइंग मार्केट ऊपर जाएगा तो call बाय होगा, मार्केट नीचे अगर जाएगा तो put. तो यहाँ पे अगर एट द मनी का put सेल करेंगे अप्रोक्स 300-400 का मिलेगा, ओटीएम सेल करेंगे 200 का मिलेगा। लेकिन अगर इन द मनी सेल करेंगे यहाँ से लेके यहाँ तक 500 पॉइंट इन द मनी, तो 500 पॉइंट तो यहाँ पे इसका सिर्फ और सिर्फ इंट्रिंसिक वैल्यू ही हो गया। 500 रुपये तो इसका प्राइस रहना ही है, एंड वहां पे टाइम वैल्यू भी अटैच्ड रहेगा, यानी कि दो सौ रुपये का टाइम वैल्यू भी तो सेवन हंड्रेड का प्रीमियम। अब सेवन हंड्रेड वाला प्रीमियम आपने बेचा, मार्केट ऊपर की तरफ यहाँ पे आपका टारगेट हिट किया, सेवन हंड्रेड वाला प्रीमियम मान लीजिए आ गया टू हंड्रेड या थ्री हंड्रेड रुपीज़ का, थ्री हंड्रेड रुपीज़ का आ गया, फोर हंड्रेड पॉइंट का आपको यहाँ पर मुनाफा हो गया। लेकिन अगर आप एट द मनी बेचे होते, तीन सौ रुपये का प्रीमियम होता, मार्केट इतना जाने के बाद भी ये क्या पूरा जीरो होता? नहीं, मे बी वन हंड्रेड फिफ्टी का आ जाता, यहाँ पे डेढ़ सौ पॉइंट बनते। तो अलग अलग क्राइटेरिया में अलग अलग पॉइंट बनेंगे। ये आपको यहाँ पे मैंने समझाया कि आपको स्ट्राइक प्राइस कब कैसे सिलेक्ट करना है। तो सर ये क्या इतना आसान है? In the money, in the money में डेल्टा इफेक्ट रहता है, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो सर अगर इसका नुकसान क्या है? इन द मनी आपने बोला कि अगर आप आ, अच्छा खासा मार्केट के बारे में पता है, प्राइस एक्शन आपका बहुत स्ट्रांग है, तभी आपको करना है। अगर वहां पे डेल्टा इफेक्ट है तो डेल्टा तो नुकसान भी करेगा ना, high delta in the money. अगर मान लीजिए आपका ट्रेड ब्रेकआउट किया, आपने यहां पे 700 वाला प्रीमियम बेच दिया, ब्रेकआउट करने के बाद तुरंत रिवर्स हो गया, नीचे गिर गया, उस कंडीशन में इस प्रीमियम के साथ क्या घटना घटेगी? जो सात सौ रुपये वाला put है, जब मार्केट नीचे आएगा तो वो 800, 900 और 1000 होने में टाइम नहीं लगाएगा, क्योंकि यहाँ पे डेल्टा हाई है, यानी आपका लॉस होने की प्रतिक्रिया बहुत फास्ट हो जाएगा। दैट्स वाई यहाँ पे अगर आप इन द मनी selling करना चाह रहे हो तो आपको नॉलेज प्रॉपर होना चाहिए, आपको स्टॉप लॉसेस के बारे में पता होना चाहिए, बहुत सारे पैसे आप बना चुके हो तब आप डीप इन द मनी या इन द मनी में selling करो। एट द मनी में 0.5 का डेल्टा है, वहां पे हमें पता है अगर हमारा ऑपोजिट गया तो भी उस हिसाब से लॉसेस स्लो होंगे, और अगर हमारे डायरेक्शन में गया तो प्रॉफिट भी स्लो होंगे। ओटीएम अगर बेच रहे हैं तो वहां पे शांति शांति है। अगर ब्रेकआउट फेलियर हो गया, ब्रेकआउट फेलियर हो गया, मान लीजिए ये ट्रेड था, आपने ये ट्रेड लिया, यहाँ पे आपने क्या किया, जैसे ये ब्रेकआउट हो रहा था आपने ये वाला put बेच दिया, फोर्टी सिक्स थाउजेंड का put बेच दिया। कितने में बेचा आपने? आपने बेचा वन हंड्रेड फिफ्टी का, एग्जाम्पल लेते हैं, वन हंड्रेड फिफ्टी का आपने सेल कर दिया। अब मार्केट ने क्या किया भैया, मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ गया और तुरंत नीचे आ गया और यहाँ पे तीन घंटा टाइम स्पेंड कर दिया। उस कंडीशन में क्या होगा? अगर आप यहाँ पे ऑप्शन बाय किए होते तो आपके साथ क्या होता आपको पता है सर, अगर 45 मिनट से ज़्यादा हम रुकते तो प्रीमियम डीके बहुत तेज़ी से होने लग जाता है, प्रीमियम डीके होता है, है ना। स्टॉप लॉस आपका चार्ट में हिट नहीं होगा लेकिन आपका प्रीमियम में स्टॉप लॉस ट्रिगर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको ये स्लो स्टेडी दस बीस रुपए का प्रॉफिट ही दे देगा, क्योंकि जब टाइम डीके होगा तो ओटीएम का टाइम डीके हो रहा होगा और स्लो स्टेडी आपको ये प्रॉफिट दे रहा होगा। यहाँ पे लॉसेस थोड़े स्लो होंगे, प्रॉफिट होने की संभावनाएं ज़्यादा रहेंगी, आपकी प्रोबेबिलिटी हाई हो जाएगी। तो अगर आप डायरेक्शनल selling करना चाह रहे हैं, डायरेक्शनल selling में दिक्कत कुछ नहीं, बहुत सारे लोग घबराते हैं डायरेक्शनल में, नॉन डायरेक्शनल करने लग जाते हैं, दिक्कत कुछ नहीं। अगर आप ऑप्शन बाइंग कर ही रहे हो और आप, मुझे पता है आप 500, 600, 700 पॉइंट नहीं खा रहे हो, 20, 30, 50 पॉइंट ही खा रहे हो, तो आप वो option selling करके खाओ ना मेरे भाई।
मार्जिन बेनिफिट चाहिए, हेज बाय कर लो, दूर के ऑप्शंस बाय करके छोड़ दो, कॉलर put दोनों मंडे को बाय कर लो और थर्सडे को फिर उसको expiry के दिन उसको काट दो, बाय करके उसको छोड़ ही दो। बीस बीस रुपये वाले प्रीमियम ये मैंने सिर्फ और सिर्फ हेज के लिए बाय किया, हेज के लिए नहीं, मार्जिन सस्ता करने के लिए। हेजिंग अलग होता है, मार्जिन सस्ता करना अलग होता है। हेजिंग का मतलब कि हमारे अपोजिट कितना भी चला जाए हमें लॉसेस कम होंगे, लेकिन मार्जिन बेनिफिट का मतलब ओटीएम सिर्फ मार्जिन कम करने के लिए, पैसा कम लगे इसलिए बाय किया हुआ है। तो यहाँ पे अब आप मान लीजिए एग्जाम्पल लिख ले लेते हैं, आपने एग्जाम्पल लेते हैं, आपने ऑप्शन बाइंग में पाँच ट्रेड किया, पाँच ट्रेड में से दो में आपने पचास पचास पॉइंट खा लिए, दो आपका मार्केट साइडवेज की वजह से एसएल ट्रिगर हो गया, एक में आपका वैसे एसएल ट्रिगर हो गया। option selling में भी सेम वही पाँच ट्रेड आप करते हैं, सेम ट्रेड, दो में आपका टारगेट हिट हो जाता, पचास पचास पॉइंट खा लेते हैं, दो में साइडवेज होने की वजह से दस दस पॉइंट मिल जाते हैं, एक का स्टॉप लॉस ट्रिगर हो जाता। यहाँ पे तीन लॉस हुआ, तीन में लॉस हुआ, यहाँ पे सिर्फ एक ट्रेड में लॉस हुआ। तो प्रॉफिटेबल रहने की प्रोबेबिलिटी option selling में ज़्यादा है। अगर आप लोगों के कमेंट अच्छे आ रहे हैं तो किनको option selling करना चाहिए, किनको नहीं करना चाहिए, क्या ड्रॉबैक है, कितना पैसा चाहिए, ए टू जेड एक पूरा पाँच दिन का सीरीज बना देंगे। या एक काम करते हैं, हमारा जो वन पी एम वाला सेशन है ना, जो विकास वन पी एम वाला लेता है, उसमें अपन option selling इंट्रोड्यूस कर दे रहे हैं, यानी कि we make traders, we make traders program जो हमारा है एक महीने का, मार्च मंथ का, हमारे एप्लीकेशन पे invest For Wealth पे चेक कर लीजिए, वहाँ पे हम डाल देते हैं, वहाँ पे हम option selling को भी इंट्रोड्यूस करेंगे और option selling के ऊपर डायरेक्शनल में डिस्कशन भी की जाएगी, ठीक है। वहाँ पे भी option selling सीख सकते हैं। कमेंट अच्छा कीजिए, मैं कोशिश करूँगा कुछ वीडियोज़ यहाँ पे option selling के भी डाले जाएँ जहाँ पे आप चीज़ों को समझ पाओ, चीज़ों को सीख पाओ, ठीक है। तो option selling में प्रोबेबिलिटी आपकी हाई है। अ, अगर ऑप्शन बाइंग आप कर रहे हो, ऑप्शन बाइंग में कई सारी दिक्कतें आ जाती हैं, जैसे कि, अ, आपने चार पाँच दिन लगातार दस दस पॉइंट, पंद्रह पंद्रह पॉइंट, बीस बीस पॉइंट खा के पैसे बनाए कुछ, और एक दिन ही दो सौ पॉइंट उड़ा दिया आपने। option selling में क्या हो जाता है, थोड़ी सी क्वांटिटीज़ लिमिटेड हो जाती हैं, जिसकी वजह से, अ, स्लो एंड स्टेडी ग्रो करने का चांस मिल जाता है। option selling टाइम लेता है, लेकिन चांसेस आर वेरी हाई कि आप बहुत अच्छा निकल सकते हो। मैं भी सोच रहा हूँ option selling यार स्टार्ट करने के लिए, उसके ऊपर वीडियोस डालूंगा, बिल्कुल नया से शुरू करूंगा कि मैं option selling उतना किया नहीं हूँ, तो नॉर्मल नया से शुरू करूंगा, आप लोग के जैसा ही बिगनर रहूँगा। तो अगर आप लोग करना चाहते हो या फिर option selling में इंटरेस्टेड हैं आप, तो कमेंट करके बताइए, वीडियो को लाइक कीजिए, आपका इस वीडियो को प्यार समझ में आएगा कि हमें option selling वाले डायरेक्शन में चलना चाहिए या नहीं। मिलते हैं किसी और वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।